तो दोस्तों IPL 2024 चालीसवां मुकाबला जो कि Gujarat वर्सेस Delhi के बीच खेला गया अरुण जेटली स्टेडियम Delhi में, जहां Gujarat ने पहले टॉस को जीतकर गेंदबाजी करने का फैसला किया। Delhi ने पहले बैटिंग करते हुए 224 बना दिए। Rishabh Pant ने वर्ल्ड कप के लिए अपनी दावेदारी एक बार फिर ठोक दी। तिरालीस गेंदों में नाबाद अट्ठासी रनों की शानदार पारी। Axar Patel ने तिरालीस गेंदों में छियासठ रन बनाए और ट्रिस्टन स्टब्स ने दोस्तों विस्फोटक सात गेंदों में 26 रनों की पारी खेली। गेंदबाजी में संदीप वॉरियर ने तीन ओवर में पंद्रह देके तीन विकेटें निकाली। Gujarat इसके अलावा नूर अहमद ने तीन ओवर में छत्तीस देके एक विकेट निकाला। शाहरुख खान ने एक ओवर के अंदर आठ रन देके कोई विकेट नहीं निकाला। जब Gujarat पीछा करने उतरी दोस्तों आपको इस मैच में तो 220 तक पहुंच गई थी, लेकिन चार रनों से मैच को हार गई। बीस साई सुदर्शन उनतालीस गेंदों में पैंसठ, डेविड मिलर तेईस गेंदों में पचपन और रिद्धिमान साहा ने पैंतीस गेंदों में उनतालीस रन बनाए। राशिक दार सलाम जो कि इंपैक्ट प्लेयर के रूप में आए थे, चार ओवर में चौवालीस रन तीन विकेटें। कुलदीप यादव ने चार ओवर में उनतीस रन देके दो विकेटें और Axar Patel ने तीन में अट्ठाईस देके एक विकेट। और इस तरीके से चालीसवां मुकाबला Delhi Capitals की टीम चार रनों से जीत गई। तो दोस्तों इस चालीसवें मैच के बाद पॉइंट्स टेबल के जो सूरत हाल हैं वो कुछ इस तरीके से है। राजस्थान एक नंबर पे सात आठ मैचेस में सात जीत और एक हार के बाद चौदह अंकों के साथ नंबर एक की पोजीशन पे मौजूद हैं। नंबर दो पे कोलकाता, सात मुकाबलों में पांच जीत दो हार, प्लस वन पॉइंट टू का run rate दस अंकों के साथ नंबर दो। नंबर तीन पर सनराइजर्स हैदराबाद, सात मुकाबलों में पांच जीत दो हार, zero point one nine one का run rate दस अंकों के साथ तीन। नंबर चार पे लखनऊ सुपर जायंट्स, आठ मैचेस में पांच जीत तीन हार, जीरो पॉइंट वन फोर का run rate दस अंकों के साथ नंबर चार। नंबर पांच पे चेन्नई सुपर किंग्स, आठ मुकाबलों में चार जीत चार हार, प्लस जीरो पॉइंट फोर का run rate आठ अंकों के साथ नंबर पांच। नंबर छह पे Delhi आ गई है नीचे से ऊपर, नौ मुकाबलों में चार जीत पांच हार, माइनस जीरो पॉइंट थ्री एट का run rate आठ अंकों के साथ ये आ गए हैं नंबर छह की पोजीशन पे। नंबर सात पर Gujarat Titans चली गई है, नौ मुकाबलों में चार जीत पांच हार, माइनस जीरो पॉइंट नाइन का run rate आठ अंकों के साथ। नंबर आठ पे मुंबई, आठ मुकाबलों में तीन जीत पांच हार, माइनस जीरो पॉइंट टू का run rate छह अंकों के साथ नंबर आठ। नौ नंबर पे पंजाब, आठ मुकाबलों में चार अंक दो जीत छह हार के बाद। और नंबर दस पे बेंगलुरु, आठ मुकाबलों में एक जीत दो अंकों के साथ। तो सारी टीमें चौदह मैचेस खेलेंगी और जो दोस्तों आठ मैचेस जीतेगा वो प्लेऑफ में जाने की उसकी संभावनाएं बनी रहेंगी। तो आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक ले दीजिए हमें इजाजत। धन्यवाद।